Welcome to INEXT exam. आज है 24 मार्च 2023 और 24 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया गया। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में 23 मार्च 1950 को वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी। इसी की स्थापना को चिन्हित करने के लिए हर साल 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 23 मार्च को ही शहीद दिवस भी मनाया जाता है। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को भी 23 मार्च को फांसी दी गई, इसीलिए 23 मार्च को शहीद दिवस भी मनाया जाता है। अच्छा, 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया। 4 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे मनाया गया। 9 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया गया। 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया। 14 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया गया और अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस भी 14 मार्च को मनाया गया। 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया। 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया गया। 17 मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे मनाया गया। 18 मार्च को वैश्विक रिसाइकलिंग दिवस मनाया गया। 20 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे और विश्व गौरैया दिवस मनाया गया। 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस और नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। अच्छा, 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया गया। तो मार्च में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में तेईस वर्षों में पहली बार पोलियो के मामले दर्ज किए गए हैं? तो अभी बुरुंडी में तेईस वर्षों में पहली बार पोलियो के मामले दर्ज किए गए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, बुरुंडी। ये एक अफ्रीकन कंट्री है। आप मैप में देखिए, ये है बुरुंडी। बुरुंडी की कैपिटल क्या है? गिटेगा। इसकी करेंसी क्या है? बुरुंडी फ्रैंक। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? एवारिटे नाइसियो। कौन है? एवारिटे नाइशियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज रैंकिंग में इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में भारत में कौन शीर्ष पर रहा है? तो अभी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी की गई, इसमें इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में इंडिया में आईआईटी बॉम्बे टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब आईआईटी की बात है तो आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों ने नए जीवाणुरोधी अणु IIT R double zero six nine three की खोज की। रिलायंस लाइफ साइंसेज को आईआईटी कानपुर से जीन थेरेपी टेक्नोलॉजी में लाइसेंस मिला है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने आईआईटी रोपड़ में युवा उत्सव की शुरुआत की है। नेक्स्ट जनरेशन फ्यूल्स पर आईआईटी मद्रास ने डेनमार्क के साथ साझेदारी की। आईआईटी मद्रास इसरो के लिए स्पेस फ्लाइट प्रशिक्षण मॉड्यूल विकसित करेगा। आईआईटी के बारे में आप इतना याद रखिए। अच्छा, ये जो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी की गई है, इसमें इंडिया में आईआईटी बॉम्बे टॉप पर है। अगर पूरे वर्ल्ड में आप देखोगे तो पूरे वर्ल्ड में आईआईटी बॉम्बे एक सौ बहत्तरवें नंबर पे है। कौन से नंबर पे है? एक सौ बहत्तरवें नंबर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा ITU area office and innovation centre का उद्घाटन किया? तो प्रधानमंत्री मोदी ने अभी नई दिल्ली में ITU area office and innovation centre का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ITU area office and innovation centre. इसमें सिक्स जी विजन डॉक्यूमेंट को भी प्रधानमंत्री मोदी ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में G twenty research and innovation initiative gathering का आयोजन कहाँ हुआ है? तो G twenty research and innovation initiative gathering का आयोजन अभी असम में हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, असम के डिब्रूगढ़ में इसका आयोजन हुआ है। अब असम तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। अभी पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव असम में हुआ। गुलाब चंद कटारिया ने असम के राज्यपाल के रूप में शपथ ली। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया। असम सरकार ने मटियाबाग हवा महल का अधिग्रहण किया है और असम के मंत्रिमंडल ने सफ़ाई कर्मचारी आयोग के लिए विधेयक को मंजूरी दी है। अच्छा, असम में कटी बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर ये लोक नृत्य फ़ेमस हैं। असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई ये असम के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जिसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फ़ेमस है और पूरे देश में ये इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नई दिल्ली में वैदिक विरासत पोर्टल का उद्घाटन किया? तो अभी केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने नई दिल्ली में वैदिक विरासत पोर्टल का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। इस वैदिक विरासत पोर्टल में लगभग 550 घंटे से अधिक में 18,000 वैदिक मंत्रों का संकलन किया गया है। तो इसका उद्घाटन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरबजोत सिंह ने आईएसएसएफ विश्व कप में पुरुषों की 10 मीटर पिस्टल स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो सरबजोत सिंह, इन्होंने अभी आईएसएसएफ विश्व कप में पुरुषों की 10 मीटर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है सरबजोत सिंह। अच्छा, ये जो आईएसएसएफ विश्व कप है ये कहां पे हुआ है? ये भोपाल में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से अभी लेखक एम टी वासुदेवन नायर को सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब यहां पे माइंड में क्लिक करना चाहिए कि केरल का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है कौन सा? तो इसका नाम है केरल ज्योति। इससे अभी लेखक एम टी वासुदेवन नायर को सम्मानित किया गया। अच्छा, अभी संगीत कलानिधि पुरस्कार से बॉम्बे जयश्री को सम्मानित किया जाएगा। सरस्वती सम्मान 2022 के लिए शिव शंकरी को चुना गया। प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 के विजेता के रूप में सर डेविड चिपरफील्ड को चुना गया। आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सिप्रा दास को सम्मानित किया गया और 2023 का मार्कोनी पुरस्कार हरि बालकृष्णन ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एलिवेट एक्सपो का 26वां संस्करण कहां आयोजित किया गया? तो एलिवेट एक्सपो का 26वां संस्करण अभी दुबई में आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एलिवेट एक्सपो यह स्टार्टअप को और निवेशकों को वैश्विक समकक्षों के साथ जुड़ने के लिए एक मंच प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने call before you dig app launch किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी call before you dig app launch किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये असंगठित खुदाई को रोकने के लिए है call before you dig app, इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई का डाटा सेंटर और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो आरबीआई का डाटा सेंटर और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान अभी भुवनेश्वर में स्थापित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना कब हुई? 1 अप्रैल 1935 को। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास आरबीआई के 25वें नंबर के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में घोड़ों का त्योहार घोड़े यात्रा कहां मनाया गया है? तो नेपाल में एक जगह है ललितपुर, यहां पे घोड़ों का त्योहार जिसका नाम है घोड़े यात्रा मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये गुरु मापा नामक एक राक्षस पर विजय के उत्सव के रूप में मनाया जाता है। तो ध्यान रखना, नेपाल में एक जगह है ललितपुर, यहाँ पे घोड़े यात्रा उत्सव मनाया गया। अब नेपाल, तो ये है मैप में नेपाल। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। नेपाल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? पुष्प कमल दहल प्रचंड। नेपाल के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रामचंद्र पौडेल। और नेपाल के अभी नए राष्ट्रपति बने हैं राम सहाय प्रसाद यादव। अभी नेपाल के राष्ट्रपति बने रामचंद्र पौडेल, ये मैंने अभी आपको बताया है। नेपाल संयुक्त राष्ट्र के शांति निर्माण आयोग का सदस्य बना है। Chief election commissioner Rajiv Kumar को नेपाल के चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया गया। क्रिकेटर मनोज प्रभाकर को नेपाल क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया। अच्छा, इंडिया और नेपाल के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? तो इंडिया और नेपाल के बीच में सूर्य किरण नाम की डिफेंस एक्सरसाइज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने कहा स्टैच्यू ऑफ नॉलेज की स्थापना को मंजूरी दी? तो महाराष्ट्र में एक जगह है लातूर, यहां पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 70 फीट ऊंची प्रतिमा, इसका अनावरण किया जाएगा और इसको नाम दिया गया है स्टैच्यू ऑफ नॉलेज। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने mission lifestyle for environment शुरू किया है? तो असम के चीफ मिनिस्टर हिमंता बिस्वा शर्मा ने mission lifestyle for environment शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, इसका पर्पज क्या है? तो इसका पर्पज वातावरण के प्रति जागरूकता बढ़ाना, जिसमें व्यय की जगह संसाधनों के उपयोग पर ध्यान केंद्रित होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी लिस्ट में स्वनिर्मित अरबपतियों में कौन सा देश टॉप पर रहा है? तो सेल्फ मेड बिलियनियर्स की लिस्ट में अभी चाइना टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है, चाइना फर्स्ट पे है, यूएसए सेकंड पे है और अपना देश भारत थर्ड पे है। चाइना में स्वनिर्मित अरबपतियों की संख्या आठ सौ इक्यानवे है, यूएसए में स्वनिर्मित अरबपतियों की संख्या चार सौ छियानवे है और अपने देश भारत में स्वनिर्मित अरबपतियों की संख्या एक सौ पांच है। अब चाइना टॉप पर है तो यह है मैप में चाइना। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चाइना की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चाइना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। अभी चाइना की संसद में नए प्रीमियर के रूप में ली कियांग को नामित किया गया। चाइना ने संचार उपग्रह झोंगसेंग 26 का प्रक्षेपण किया। चाइना ने अमेरिका में अपने दूत चिन गांग को नया विदेश मंत्री बनाया है। वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चाइना टॉप पर रहा है। चाइना ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है और चाइना ने कोविड के खिलाफ पहला इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च किया। तो इतना आप चाइना के बारे में याद रखिए। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस देश ने अपना पहला सबमरीन बेस शुरू किया है, तो अभी बांग्लादेश ने अपना पहला सबमरीन बेस शुरू किया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.